Champ अबर 3 Ruleिएभि क्रीपी कुर्कुरी भींदी के आप चाहा सकते हैं में dr नेकरत के एक हैं को मेंदर टिश ent Treatment kell में लाज zeigt कट करेंगे एक बिंदी लेंगे और बिंदी का इडंटल वाला पाट कट करेंगे और इसे बिच में कट करके एक बिंदी के चार तुकड़ों में इसे इसी तरह से लंबाई में कट करेंगे एक बिंडी के आत तुगड़े होने चाहिए अब हम इसके अंदर के जो बीज है पूरे बीज निकालेंगे देखो इसी तरह से अंगुटु की मदद से भी आप बीज को निकाल सकते हो नहीं तो चाको की मदद से भी निकाल सकते हो तो चलिए इसी तरह से हम सारे बिंदी को कट करके इसके अंदर के बीच निकालेंगे बिल्कुल ही पतली बिंदी कट होनी चाहिए तब बिंदी आची तरह से क्रिस्पी बन चाती है इसी तरह से बिंदी को मैंने कट करके लिया है इसके अंदर के पुरे बीच निकाले है और ये बचे हुए बिंदी के बीच है इसे फेक के मत दीचे इसमें थोड़ा प्याश तमाटर मसले डाल के इसकी सटनी भी बना सके इसकी रोटी के साथ खाने के लिए बहुत धिस्टी लगती है तो मैं सजेस्स करूँगी कि इसे फेक के मत दीचे तो चले हम करारी बिंदी बनाना स्टार्ट करेंगे इस जो बिंदी है बिंदी कट करने के बाद थोड़े स्टिकी बन जाती है इसलिए हम sticky पना कम करने के लिए इसमें डालेंगे एक चमाच निम्बू का रस निम्बू की रस की वज़े से बिंडी का sticky पना कम हो जाता है इसे अच्छे तरह से मीक्स करेंगे बिंडी को थोड़ा साइड में रख देते हैं तब तक के लिए हम मसाले बनाएंगे इदर मैंने बाउल लिया है इस बाउल में मैं डालूंगे चार चमाच बैसन दो चमाच राइस फ्लोर राइस फ्लोर से बिंडी बहुत ही क्रिस्पी बन जाती है इसमें मसाले डालेंगे आदा चमच हल्दी, एक चमच लाल मीश पाउडर, एक चमच दनिया पाउडर, आदा चमच बुना हुआ जीरा पाउडर, आदा चमच गरम मसाला, इसमें दलेंगे आदा चमच चाट मसाला, चाट मसाला नहीं तो आमचुर पाउडर भी डाल सकते हो और इन सारी चीजों को अच्छी तरह से मीक्स करेंगे ध्यान रखे मैंने इसमें नमक नहीं डाला है नमक हम बाद में डालेंगे और ये बिंडी है बिंडी में मसाला डालेंगे और बिंडी को अच्छी तरह से कोट करेंगे थोड़ा थोड़ा करके हम मसाला दालेंगे इसे में टॉस करूंगी जैसे हम मैरिनेट करते हैं उसी तरह से ही भींडी को ए मसाला लगाना है थोड़ा पानी दलूंगी मैं इसमें और भींडी को बेशन ये सारी चीजे की साथ अच्छी तरह से कोट करेंगे ये बचा हुआ ब पीर से बिंडी डालेंगे और अची तरह से कोट करेंगे तो इसी तरह से बनके तयार है अब हम इसमें जलेंगे टेस्क के लिए नमक त्याल रखे नमक थोड़ा ही नाल दीजे क्यूंकि चाट मसाला में नमक होता है इसे मीक्स करेंगे तो कुरकुरी बिंडी बनाने के लिए हमारी ये बिंडी तयार है अब हम इने तलेंगे बिंडी तलने के लिए ग्यास के उपर महीने पैन रखा है और पैन में तेल डाला है तेल अच्छी तरह से गरम हुआ है एक बिंडी डालके देखते है तो देखो इसी तरह से बिंडी तेल के उपर आती है इसका मतलब अच्छ तरह से गरम होना चाहिए तो इसी तरह से बिंडी बहुत ही अच्छी क्रिस्पी करारी बन गई है बिंडी को एक पेपर टाविल के उपर निकालेंगे तेल में बिंडी डालने के बाद तुरंथ ही इसे मिक्स मत कीजिए जो चाक दीख रहे है इसे कम होने दीजिए उसके से मिक्स करेंगे तो लीजे ब्रेंट्स बहुत ही क्रिस्पी करारी खाने के लिए बिंडी बन के तयार है चरो आप इस रेसिपी को ड्राइ कीजिए आयो पको पसंद आएगी और हमेशे की तरह मेरे आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी पसंद आई तो लाइक और शेकर ना मत भूलिए तो अचले फिर हम मिलते हैं इसी ही ने रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुट बाई हैव नाइस टे